नमस्कार मित्रों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल ट्यक सीक प्रो में मैं यस्वंत कुमार हाजिर हूँ आप सभी के बीच एक नई जॉब अपटेट को लेकर ये वीडियो 10th 12th ITI उसके साथ साथ डिप्लोमा वालों के लिए बहुत ही most important होने वाली ह है तो अगर आप हाई स्कूल इंटर आई या फिर डिप्लोमा से हैं तो ये वीडियो आप लोगें के लिए बहुत ही most important होने वाली है लास्ट तक वीडियो को देखिएगा इसमें हम आपको बताने वाले हैं डिफेंस सर्विस स्टाप कॉलेज के तरफ से जो बैकेंसी निक से पहले बता दिए अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन दबा लें जिससे कि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे है तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम है कि आकर यह DSSC है क्या तो जैसा है कि आप देख पा रहे हैं इसमें इसकी Official website में जब आप About Us में जाएंगे तो DSSC कहां परिस्थित है तो Located at Bellington, Tamiladu, India तो यह कहां परिस्थित है तमिलाडu में इस्थित है चन्नाई के प्रवाइड की जाती है तीनों प्रकार की सेनहों के तीनों प्रकार की सेनहों का मत्भश इहां पर Army, Navy, जब आप इसकी official website पर आएंगे मैंने link description में दे दिया है वहाँ पर आने के बाद आप यहां career वाले option पर click करते हैं तो जब career पर click करेंगे तो आपके सामने एक नया page open हो के आएगा यहां पर आप देख पा रहे हैं defense service, staff college, inviting application for LDC, stenographer, MTS and other posts through offline mode click here to view details यहां पर आप जब click here to view पर click करेंगे तो आपके सामने एक नया PDF open हो के आजाएगा ठीक जो कि क्या इसका detail advertisement है तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने PDF open हो के आजाएगी यहां आप इसका देख सकते हैं सबसे पहले date of application एक तारीक को कल की date में यह form निकाला गया है last date क्या है तो 22 मई इसकी last date रखेगे तो आपनों के पास 20 दिन का समय है इस post के लिए apply करने के लिए तो सबसे पहले यहां पर जो post निकाली गई है वो किसकी है इस टेनोग्राफ पर grade second की है इसका पे लेबल 4 रहने वाला है मिस 25,500 बेसिक होगा इसमें TDA, HR वगरा मिलाया जागा तो 40 के करीब आपकी salary पहुँचने वाली है इसके लिए 4 post है अन्रिजर 3 OBC 1 एज लिमिट 18-27 होनी चाहिए दूसरा जो post है वो lower division color के लिए इसमें level 2 मिलेगा आपको 19,900 से 63,200 के बीच में 10 post है अन्रिजर 4 OBC 4 ST1 EWAS 1 X servicemen के लिए भी यहां पर निकाली गई इसमें से 18-27 होना चाहिए अगला है civilian motor driver ordinary grade का इसमें भी पे लेबल 2 है 7 vacancy 4 अन्रिजर 3 OBC एक यक servicemen के लिए भी यहां पर 18-27 इसके लिए भी होना चाहिए next है शुखानी के लिए इसमें पे लेबल 2 दिया जाएगा एक post के वल और ओभी अन्रिजर्ब के लिए है 18-25 साल होना चाहिए अगला बहुत ही most important जो की carpenter के लिए है carpenter में total कितनी vacancy एक vacancy है 18-25 age limit पे लेबल 2 इसका भी है next है multitasking staff office and training के लिए यहां पर level first आपको मिले वाला है इसमें बहुत जादा 60 पोस्ट है 25 किस के लिए अन्रिजर्ब OBC के लिए कैस यसी के लिए 7 यस्टी के लिए 2 EWS के लिए 5 छे है एक सर्विसमेंट 6 है PWD के लिए 18-25 यहां पर भी age limit रखी गई है अब PWD वाला यहां पर आप देख सकते हैं किसको किसको दिया गया है इसके बाद हम detail discuss करते हैं Eucational qualification की यहां पर आपकी qualification किस पोस्ट के लिए क्या होनी चाहिए जो सबसे पहले जो stenographer grade second है इसके लिए 12 यहां पर मांगा गया है intermediate या इसके equivalent होना चाहिए इसमें skill test जो होगा उसमें dictation होगा 10 minute का इसमें 80 word per minute आपकी writing होनी चाहिए transcription 50 minute आपको English 65 minute हिंदी computer पर आपको यह करना होगा lower division color की बात की जाए तो इसमें 12th pass इसमें भी मांगा गया इसमें भी skill test होगा यहां पर typing 35 per word minute English की होनी चाहिए 30 word per minute हिंदी की होनी चाहिए 10 minute का यहां पर paragraph दे कि आपका typing test लिया जाएगा जो civil motor driver का है इसके लिए भी 12th होना चाहिए इसके equivalent होना चाहिए इसमें apply कहने के लिए आपके पास driving license होना चाहिए और two year experience होना चाहिए किसी भी undertaking या फिर government institute में आपको driving का भी happy back health है सुखानी की बात किया है तो इसमें 12th class या इसके equivalent नहीं जो डिप्लोमा वाले भी है वो भी इसमें apply कर सकते हैं हाँ पर certificate किसमें होना चाहिए swimming में होना चाहिए good selling knowledge होना चाहिए साथी साथ proficient in handling out board motors बोर्ड मोटर्स को यहां पर चलाने का experience होना चाहिए यहां पर जो navy के ex-servicemen ex-sailor हो गए रहा है उनको सबसे पहले preference दी जायेगी अगला बात करते हैं कारपेंटर के लिए educational qualification तो यहां पर 12th होना चाहिए या फिर उसके equivalent होना चाहिए अत्वा यहां पर industrial training institute जो लोग ITI वाले कारपेंटर से पास आउट हैं वो भी इस post के लिए क्या कर सकते हैं अपलाई कर सकते हैं बस सर्त यहां पर आपको दो year का experience मागा गया है जो की होना चाहिए multi-tasking staff के लिए क्या है matriculation pass out या फिर इसके equivalent means यहां पर आपको 10th pass होना अनिवार रहे तो आप इस post के लिए अपलाई कर सकते हैं इसके multi-tasking staff के लिए जो भी age limit 18-25, 18-27 दिखाई गई है वो कब calculate की जाएगी तो 22 मई 2021 के अनुसार इसको calculate किया जाना है age relaxation जैसे कि आपको हर जगा मिलता है उसी प्रकार यहां पर भी आपको age relaxation मिलने वाला है date आप कब apply कर सकते तो उपर ही हमने देखा है कि जो आपको form है basically offline है आपको form fill up करके speed post करना है तो 22 मई से पहले पहले आपका यह form वहां पर center पर पहुंच जाना चाहिए अब आप form कहां से download करेंगे तो form इसी के description में आपको इसी में दिया गया है ठीक है उस पर क्या करना है आपको self address envelope लेना है 10-22 cm का 22 रुपे का postage stamp लगा करके आपको post कर देना है जो इस भी post के लिए apply करें cover पर आपको post application for the post आप मिस जिस post के लिए apply करते है उस post का नाम लिखना है address आपके सामने दिया गया है the command and defense service staff college बेलिंग्टन नीलगीरी 643-231 pin code तमिलाड इतना address आप post करके उस पर return करके इसको आपको post कर देना है ठीक अब आपको form थोड़ा दिखा देते हैं यहाँ पर आपको form दिखाया गया है इसी को जब आप detail advertisement को download करोगे तो वहीं पर आपको form भी मिल जाएगा ठीक अब यहाँ पर जो सबसे पहले यह office use के लिए यह आपको नहीं बरना है यहाँ से आपको भरना इस्टार्ट करना नाम हस्बे नाम डेटा पर एज और आपको यहाँ कटेगरी क्या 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 आपकी qualification से वह आपको भरना है experience हो हो तो वह आपको डालना है अगर आप कहीं पर central state government place view में work कर रहें तो वहाँ से आपको no objection certificate भी चाहिए होगा आधार card detail present address home address यह सारा डाल करके आपको क्या करना है place जहाँ पर आप है उसमें वह अस्थान का नाम जिस date में आप post करें वो date यहाँ पर अपना signature क्या करेंगे sign करके इसको आपको post कर देना है acknowledgement admission यह सब आपके लिए अधर चीजें दी गई है duplicate copy ठीक है यहाँ पर यह भी आपको क्या है भरने भरके इस पर आपको देना होता है ठीक है एक acknowledgement के लिए वह आपको क्या करेंगे यहां से return करेंगे ठीक mode of selection क्या रहने वाला है तो selection की बात देख ली जाए कि कैसे होगा तो all application यहाँ पर क्या करेंगे age qualification यह सारा वो match करेंगे उसके आधार पर आपको call letter जारी करेंगे return test के लिए ठीक जब आप form भेजेंगे तो उसकी जाच की जाएगी eligibility जो भी होगी उसके आधार पर आपको return test के लिए बुलाया जाएगा return test में क्या है सबसे पहले जो return test होगा उसमें general intelligence reasoning आएगी numerical aptitude आएगा general English आएगी general awareness आएगी और जो भी trade आपका specific है उससे आएगी जो paper होगा Hindi और English दोनों language में होगा यह आप होगें के लिए बिल्कुल सही है इसके बाद return test हो जाएगा तो वहां से merit prepare की जाएगी उसमें कुछ ratio होगा उस ratio के अंसार आपको skill test physical test के लिए यहाँ पर बुलाया जाने वाला है ठीक shortlisted conditions are to bring original certificate copies of an lecture attached with application जो भी shortlist के जाते हैं बाद में skill test हो गहरा के लिए उसी time पर आपका document verification भी होगा ठीक तो यह थी total detail तो अगर आप high school intermediate immediate ITI या फिर diploma से हैं तो आप इन पोस्टों के लिए apply कर सकते ठीक तो आपको वीडियो कैसी लगी बहुत ही अच्छी पोस्ट है इसके लिए आप जरूर apply कीजिएगा बहुत ही अच्छा यहाँ पर आपको महौल मिलने वाला है working यहाँ पर आपको मिलने वाला है ठीक तो इस college की building है आप देख सकते हैं कितना बढ़िया महौल है working experience है यहाँ पर कितना working atmosphere है यहाँ पर ठीक आप जिनों के साथ काम करेंगे सब higher officers होंगे यहाँ पर ठीक है तो यह सारी चीजिए आपको benefit मिलने वाला काफी कुछ यहाँ पर आप लएके सीख पाएंगे तो वीडियो कैस के साथ तब तक क्लिए वे गुड डे बेस्ट आप लख बाबाए सभी को